या किसी ने कहा कि तुम मेरे साथ आओ तो तुम्हें माला पहनाएंगे या कनियाजी से किसी ने कहा कि गोवर्धन उठा करके अगर यहां लाज बचा लोगे तो तुम्हें माखन खिलाएंगे तो कुछ मूर्ख मान सम्मान के चक्कर में अध्यात्म और धर्म से दूर हो जाते हैं और ऐसा करने वाले लोग अकेले ही रे जाते हैं उनके साथ कोई आता नहीं कुछ लोगों काम ही अनावस्षक चर्चा जिस बात का कोई मतलब भी नहीं जो नीती में नहीं है नियत में नहीं है कि अभी देखो रास्ते से वाहां कोई जा रहा हो ना अचान क्या है ओटरक है क्या अरे टायर फट गया इतने टाइम में तुम भगवान का भजन करो निया इतना बच्चा हो टाइम किसी के अपने बच्चों को ग्यान दो ना कुछ नहीं जिसकी जिम्मेदारी लिए है अर्धांगनी है शेवांगनी है धर्मांगनी है उसको टाइम दो ने लेकिन अन्हांस्यक चर्चा तो कहने का मतलब है कि जिसे सेवा करना है या जिसके भाग में भोग में प्रारब्ध में सेवा है उसे किसी से कहने की जरूरत नहीं होती मेरे भाई बहन वो स्वयम करता है और परमात्मा उससे करवा लेता है यह सारे काम प्रारव से हम आपकी नगरी में आए इसमें हमारा कोई योगदान नहीं है ऐसा मेरा मानना हर मैं कहता हूँ क्योरा जैसी मैं हमें सा बच्चों को कहता हूँ कि इसमें मेरा एक पैसे का कोई योगदान नहीं है और मुझे किसी का दिया हुआ सम्मान भी नहीं है, क्योंकि जब मेरा रूप नहीं, स्वरूप नहीं, अनुरूप नहीं, तन नहीं, तो मुझे मान सम्मान का भी प्राय भी नहीं। फिर ये पूर्व जन्म से प्रकृती ने निर्धारित किया था कि ब्रह्मानपुरी आपको इतने लोगों की सेवा जा करनी पड़ेगी हमें तो पारसद बना के ठाकुर उने नाम बड़ा कर दिए लगा क्या? कुछ में? ये तो निर्धारित है, नहीं तो ये कथा दो साल पहले भी ओती और एक साल बाद भी होती हम पहले भी आ सकते थे, आबाद में आ सकते थे लेकिन सुभकार्य कभी भी निर्धारित करके नहीं किया जा सकता है अगर आप पात रहे तो आपका भोग, आपका भाग, आपका प्रारब्द आपसे पहापुरुस्यों के अशिरवाद से करवा लिया जाता है माद्यम बनना है, यस लेना है, अब लोग बैठके सोचते होंगे अरे इतनी बड़ी कथा चार दिन में आए जित हो गई बताओ, यल्डी लगा हुआ है, कैमरा लगा हुआ है, इतना साउंड है, कहां से आएंगा, कहां से भरेंगा, कौन देंगा तुम्हें कमाने के लिए हाथ दिये, सोचने के लिए बुद्धी दी, स्वाद लेने के लिए जिहवा दिया, तीर्थ करने के लिए पद दिया, जो तुम्हें इतना दे सकता, जो किसी काम के नहीं, जो राम का काम करता, उसे कौन रोक लेगा, वो तो पहले से निर्धारित आप गोर करना, अपना घर का करजा आपका बाकी हो सकता है, लेकिन बेटी के ब्याह का करजा बहुत आसानी से उतरता है, क्योंकि वो यग्जी है, अपने जीवन में अन्भो ले लेना, आपके घर में दूद जल्दी चाय के लिए भले ना मिले, लेकिन जब सतनारेन कता हो ग कि इतना सकते हो, एक सीमिद दारा है अपका, कह तक सोचोगे, मेरे दो बच्चे, दो लड़किया, मेरा घर, मेरा परिवार, मैं तो कहता हूं इन संसारियों को संतों का सानिध पाना इन्हें आता साब, और इन्हें प्रश्न करना तो आता ही नहीं, संतों के पास प्रश्न क करने के लिए दो महीना, चार महीना, छे महीना, साल लगाओ, लेकिन जब संत का सानिध मिले, परमात्मा का सानिध मिले, तो जीवात्मा और परमात्मा की बाद करो, अध्यात्म की बाद करो, जगत कल्यान की बाद करो, मेरी बेटी का ब्याहा नहीं होता, यह लिए, मेरा प नहीं टिकता, मेरा घर नहीं बनता, अरे वो तो जब होना हो ही जाएगा नो, उसके लिए हरी से साधना करो, अर्दास करो, प्रार्थ ना करो, लेकिन जब कभी अन का कण मिले, तो ब्यर्थ नहीं बेखना, और जब कभी संत का रज मिले, तो उसे मस्तक पे लगा लेना, से, क्या मानते है, सट्टे वाले आए ना, पैचान हो गई, आठ साथ दिन हो गया है, और मैं तो पूरा भारत भामता हूं, बहुत सावधान देते हैं लोग, अब हमसे कुछ लोग कहते है, स्वामी जी, आपकी सारी बातें जाएज हैं, आप किसी के घर नहीं आते, नहीं जाता है, जाता है नहीं सा, एक जगा बैठ गया है, और आप देखेंगे, यगर मैसाना वे वस्ता वी बनी, तो कहीं दूर एक दू एक दू एकर जैमीन खरित के जोपड़ी होगी, महल नहीं होगा ब्रह्मान पुरी का क्योंकि वो सूलों के पत्के संती है, घर नहीं जात आपका धन दूलत का है, रुपया, पैसा, बंगला, यह आपकी संपत्ती है, लेकिन मेरी असली संपत्ती तो मेरी साधना है, आकस्मिक हम किसी के नगर में पूछते हैं, किसी के घर पूछते हैं, किसी को माशिक धर्म हैं, या कोई अस्वस्तता हैं, और वो जल हमने पी लि किसी के घरम पहुचे कोई मांसा हैरी है किसी ने मदिरा का पान किया है आकस्मिक वो बरतन में मैंने कर लिया ना तो मेरी साधना खतम हो जाएगा जैसे आप अपनी संसार की सुरक्षा करते हो ना ऐसे हमाहीं भी सुरक्षा कवच करके बैठना पड़ता है कि ज्यान बुद्धि भरष्ट होय नीच यन खाय से ग्यान बुद्धि भरष्ट होय नीच यन खाय से कुलकर है नास होय ब्राम्मन सताय से और संसकार भरष्ट होय मदिरा के पाय से संतों का काम और सिश्यों का काम अलग है सिश्य का काम है जगत कल्यान करे धरम धन का पूरक है और धन धरम का पूरक है उसके पास जो भी धनराशी आए उससे अपने दाईतों को पहले पूरा करे भी आये ना, ऐसा नहीं पैसा है कि बाबा के पास, वह मामलागर बुड़े, पहले बेटी के लिए लिखो, पहले मा की सेवा करो, बाप की सेवा करो, बचे में दान करो, और संत का काम है कि अपने सिस्स के लिए सुखत जीवन के लिए इस और से प्रार्थना, कामना, यज्य और अनुष्ठान करें, ये दोनों के रिष्टे का सूत्र है, श्री मत भागवत कथा में आये, विस्से चल रहा था, चर्चा चल रहे थी कि सेवा करने वाले को बोलने की जरूरत, सीखना चीए है न हमें वक्षपाल से, अभी कनिया गोपाल नहीं हुए है, अभी कनिया वक्षपाल है, 60 साल, 70 साल, 80 साल के भुजूर्ग, हीवा, बैच करके चर्चा कर रहे हैं, कि अरे, काली दाह में आज पानी पीने के बाद एक गया फिर से मर गई, एक छोटे से सरूप में मेरे नंदलाल, सिरिफ सुनते हैं, कि जल पान करने से, विस्युक्त जल को पीने से, एक गाए मर गई, और कनहिया जी चुपचाप जमना के किनारे चले जाते हैं, कि आज तो मैं इस कालिया को यहां से हटा के ही रहूंगा, चाहे मेरा प्राण क्यों न जाए, गवहत्या नहीं होने दूँगा, नहीं होने दूँगा, और हम दूद देना गाय बंद कर दे, फिर उसे पंदरा सो में बेशते हैं, गईया कहीं भी जाए, समाधी नहीं लगा सकते, इतने स्वारतियें में, दूद वाली गाय रखेंगे, दूद देना बंद किया, और हम बोलते हैं न, उनको मारो जो गाय काटते हैं, लेकिन उनको तो देखा जाएगा, लेकिन जो गाय कसाई को बेजते हैं, उनके साथ क्या भी ओहार करें निर्णे, तो हमारा आपका ही होगा न, शीखिए, एक छोटा सा बच्चा शिर्फ ये सुना है, कि गया काली देह में विस्पान करने से मर गई, और मेरे नंदलाल चल पड़े, बहाना बना करके, कनिया से ये सीखना है, कि कनिया जी ने देहन का सुरका बद किया, अगा सुरका किया, बका सुरका किया, ये सारे सुरका बद तो कनिया जी ने कर दिया, पर हमें आपको भी एक राक्षस का बद करना है तक ने तवारी बाबा नहीं करना है हमारे आपके मन मस्तिस में एक भी राक्षस बैठा है जिसे हम बृत्ती असुर कहते हैं उसे बदलो तो भौपार हो जाओगे कि जीन की आदत हो जीन की आदत बुरी लाखरों को जीन की आदत बुरी लाखरों को दर असल वो बदलते हैं जीन की आदत बुरी अक्ठरों को बदलती नहीं है जीन की आदत बुरी लाखरों को जलिवां बदलती नहीं है अगर मुही आठी लोगों जट्स जलिवां बदलती नहीं है जरे सलिवां बदलती नहीं है नाके कोशित करो मेरे आदो नाम कागशी चलती जरे सलिवां बदलती नहीं है जरे सलिवां बदलती नहीं है जरे से फैरा के काशित हाँ लाँ पे गोशित करो मेहने आरो लाँ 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 जाने के खले में नहीं पीछे जब दो चलताई नहीं है लाँ पड़ी के चलती नहीं है मुखे पे ठारिके वहाने जों प्रसलता पीछे पीछे करे वह पुराई जाई पीछे पीछे करे वह पुराई पीछे पीछे करे वह पुराई मुखे खरते वह अन दौत चंता पीछे पीछे करे वह पुराई पीठे पीछे करे वो गुराई कर ले कितना ये तल मेरे मनवा कर ले कितना ये तल मेरे मनवा पानी चल्दी में भरता कर ले कितना ये तल मेरे मनवा जिनकी आदत है जिनकी आदत है तुरी लाकरों को कर ले कितना ये तल मेरे मनवा अई, रिया जेव पूरी लाकरों को मीजूत आदत है जिनकी आदत है तुरी लाकरों के नहीं तल मेरे मनवा जिनकी आदत बुरी होना उनको उसी में मजा आता है हमारे अज़ध्या में कहवत है कि सो सो जूते खाएं तमासा गोष करो जैसे गुजरात में कहवत है कि जारे तमने गंग था हस्वानू नथी रोया करो आपना जीवन मा जे था है ते जोया करो आपन खाली राम नाम जपना का करते है अगली लाइन में भूल गया आप लोग याद कर ले ना राम नाम जपना इतना बरडन है कादी लाइन छूड जाती है एक बालक सेंगा पाले ठीड़त कराके लाइंके माहराइच कितने तिर मोने 4 धाम करा देंगे ते नहीं सबढ़ी देंड़ महाराँ तरे 4 धाम ऊदर मेरे भी धाम है तो आप तहले वेसें के दारनात बदरिै नात द्रिषा, काशी, विष्वनात बयस मेंने कि अमारा पणचार दामों छे बाप जी तमने खबर चे ने न तिनल भॉईET मैंने क्या कह बर हूय नुदाम रव मैंने कह राणी टीक खबर पड़े वाई मारा दाम नाम आमोडू जे तमें, आमडूो अनुद। सासुतीरत सासुतीरत ससुतीरत आगे के लाइन में भूल गया जिए ना आगे के लाइन में भूल नहीं पाऊंगा क्योंकि सुबे से लगाओ तो तीन अच्छर भूल जाता हूं आप लोग याद कर लें ऐसे आभास काफी लोगों का होगा कि सबसे बड़ा कीरत कहा है जहां पहले सर दुकाया जाता है कनया जी को सेवा करनी है बादसल है लेकिन चल पड़े हैं जमुना के किनारे पर हमारे नंदलाल ने भाव क्या दिखाये मालू है कि चले है नाग नाथन को बहाना कनया जी नाग को बगाने जाए लेकिन चल पड़े हैं कनया जी नाग को बगाने चले हैं लीला लचा रहे हैं खेल बहुत है कबड़ी है हुतुतु है खो है आज कनया जी गेंद खेल रहे हैं कनया जी ने गेंद स्रीदामा को मारा स्रीदामा उनके पीछे भगे और सारे गवालों ने मिलकर गेंद खेला कनया देख रहे हैं देखते देखते गवालों ने अब कनया जी जान भूज कर जमुना की तरफ ही भागते चले जा रहे हैं जो कि उनकी लिला तो वही जाने स्रीदामा ने गेंद फेक कर मारा और गेंद काली दा में जाकर गिर गया अब आजकल जैसे लोग कहते हैं न कि सर अगर हमारी इच्छा वाली बात नहीं हुई तो हम आपके साथ नहीं खड़े होंगे आपने हमारे जाती समाद को अगर टिकट नहीं दिया तो हम आपको मद्दान नहीं करेंगे आप हमारे ब्याह में नहीं तो हम आपके ब्याह में नहीं आएंगे ऐसे बच्चे भी कहते अगर मुझे खेलने को नहीं दिया तो मेरा बैट लेकर गया तू बॉल से रमते रही हो भी आपने मेरा नाम नहीं डाला आपने मुझे सम्मान नहीं दिया तो हम आपके साथ हैं नहीं रहेंगे अब यहाँ वो दसा हो गई श्री दामा केता है ओ काना तू होगा तेरे बड़े घर का मैं तो मेरी छोटी से गेद में खुस हूँ कर्मिया केता है वाई दूसरी ला दूँगा तीसरी ला दूँगा चोथी ला दूँगा वो केते ना ना मुझे तो मेरी वही गेद चाहिए गटने अब भगवान का दूसरा उतार हो, तो कलाएं घट जाती हूं बढ़ता दूसरी कार ने जो अज खेता है ना मैं आपके साथ आता हूं लगीन आपने मेरी मानी नहीं तो मैं क्यों आओँ आप मेरे आयोग में सम्मिलित नहीं थे इसले मैं आपके सायोग में कैसे आऊू। मामंडलेस्वर जी आपकी कुम्ब की आत्रा थी, आपने मेरी फोटू नहीं लगाई थी वैनर में, तो मैं कैसे आऊू। अबे मूर्ख मरने के बाद फोटू लगती है, जीते जी सिर्फ संतों की लगती है, अब दे काम कर ले, आतो भगवा पहन ले, आतो अगली तेहरी कर ले करनाया जी चाह स्री जावना, भाई ना, मेरा वही गेंद चाहिए। करनाया जी को लीला रचानी थी, और देखते देखते करनाया जी ने चलांग नगा दिया। करनाया जी देखने है कर दोड़ा है काम कर दोड़ा है।